तो हलो हाई एवरिवन वेलकम है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर तो आज मैं पहुंचा हूँ बखतियारपूर पसु मंडी जो कि ये मंडी सबताहिक मंडी है परती एक सोम बार को ये मंडी लगती है इस मंडी की पूरी डिटेल जाने तो ये मंडी जो कि कि ऊपसित है तो आज इस मंडी से जानेंगी एक-एक करकी काफी सारी गाए की डिटेल तो बने रही वीडियो में आकरी तक पहली गाए यहां पर आप देख पा रहे जैसा कि इस केन को उपर इस गया का डेटल मैं पहले देना चाहूंगा छे दाथ में इस गया की डिटेल बतलाई जा रही है, 14 लिटर दूद की कैपिसिटी, दोनों टाइम का इस गाई के अंदर बतलाई जा रहा है, डिमांड की बात कर तो एक 70,000 पर इस गाई का डिमांड रखा गया है, जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा, काफी हाई रेड देखने को मिल रहा है, एक बार गाई क दूसरी स lira से भी गाई को देख लाना चाहूँँगा, फरंट से यहां पर गाई को आप देख पा है, अतर 12,000 पर इस गाई का डिमांड रखा गया है, मेल बच्चा के साध में बच्चा को भी आगे की आप देख पाँ है, जो कि HF Cross में का बच्चा आपको देखने को मिल रहा है दाम में कम बेस हो जाएगा तो बढ़ेंगे एक और गाई की तरह एक और गाई उसी गाई के बगल में ये गाई देखने को मिल रहा है तो इस गाई का भी पूरा डीटेल मैं देना चाहूँगा दात में मिली भी इस गाई की डीटेल बतलाई जा रही है 16 लीटर दूद की कैपेसिटी दोनो टाम का इस गाई के अंदर बतलाई जा रहा है गाई को आप पीछे साइट से आप देख पारें काफी आसानी से अडरग बिनांड भी आप देख पारें 16 लिटर दोनों टाइम का दूद बतलाया जा रहा है डिमांड की बात करेंगे तो 68,000 पैस गाई का डिमांड रखा गिया है जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा और ये गाई को दूसरी साथ से भी काफी आसानी से आप देख पा रहें मातरे ये गाई 16 लिटर दूर की कैपिसिटी बतलाई गी है मेल बच्चे के साथ में ये गाई आपको देखने को मिला है तो इस टाइब की गाई आगे और भी काफी सारी देखने को मिलेगा तो बने रहे हैं वीडियो में आखरी तक तो यहाँ पर उसी गाई के जश्ट बगल में एक और गाई यहाँ पर देखने को मिला है तो इस गाई का भी पूरा डिटल में देना चाओंगा और इस गाई को बाहर निकाल के भी एक बार आपको देख लाया जाएगा तो बने रहे हैं आखरी तक तो इस गाई को आप देख पार है बाहर निकाला जा रहा है अब पूरी डिटल में आपको इस गाई का देना चाओंगा दांत में मिली भी इस गाई की डिटल बतलाई जा रही है 13-14 लिटर दूद की कैपिसिटी दोने टांत का इस गाई का अंदर बतलाई जा रहा है गाई को आप देख पार है घुमा के गाई को देख लाया जा रहा है तो इस टाप की गाई काफी आसानी से मंडी में अवलेबल हो जाती है देरी फॉर्म के लिए अगर गाई आप परचिस करना चाहते है तो बक्तियारपल पस्व मंडी काफी असानी से आप आ सकते हैं ये मंडी जो की बिहार की राजधानी पटना से लगबख 50 किलोमेटर की दूरी पर ये मंडी उपसित है तो एक और गाई यहाँ पर देखने को मिल रहा है बच्चा को भी आप काफी आसानी से देख पारे मेल बच्चा के साथ में यह भी आपको देखने को मिल रहा है पंदरा लीटर दूर्ट की कैपिसिटी दोनों टाइम का इस गाई के अंदर बतला जा रहा है डिमांड की बात करें तो 55,500 इस गाई का यानि कि 55,000 पर इस गाई का डिमांड रखा गिया है तो बढ़ेंगे कुछ और गाई की तरह एक और गाई काफी संदार यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो इस गाई की भी पूरी डिटल में आपको देना चाहूंगा छे नात में से मातरे इस गाई की डिटल बतलाई जा रही है यानि कि दूसरी बार यह गाई भी आई है गाई को पीछे साथ से भी आप देख पारें टाइट अडर में से थोड़ा गाई आपको देखने को मिल रहा है 16 लीटर दूद की कैपिसिटी 200 टाइम का बतलाई जा रहा है गाई को देखकर आप अंदाजा लगा सकते कि क्या दूद निकाल पाएगी पीछे साथ से काफी आसानी से आप देख पारें 61,000 पर इस गाई का डिमांड रखा गया है जो की दाम में कम बेस हो जाएगा फीमेल बच्चा के साथ में ये गाई आपको देखने को मिल रहा है दूसी साथ से भी एक बार मैं आपको देखलाने का कोशिस कर रहा हूँ दूसी साथ से भी काफी आसानी से आप देख पारें सोला लीटर दूद बतलाया जारा वैसे हमारे अनदाज से भी ये सोला लीटर दूद नहीं निकालेगी वैसे आप भी कमन में अपना फीड़बेक जरूर दे क्या दूद निकाल पाएगी तो बढ़ेंगे कुछ और गाई की तरफ बाहर की तरफ भी एक दो गाई देखने को मिल रहा है यहाँ पर तो इन दोनों गाई का भी डेटल में आपको यहाँ पर देना चाहूंगा जश्ट बगल में एक और गाई खड़ी भी देखने को मिल रहा है तो यह गाई की पहली डेटल में आपको देना चाहूंगा जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा मंडी का प्राइज फिक्स नहीं होता जैसा कि मैंने पहले भी काफी सारी वीडियो में बतलाएगा है कि मंडी का प्राइज फिक्स नहीं होता दाम में कम बेस हो जाता है और rate बहुता है इस वज़ा से demand को ज़ादा ही बतला जाता है तो guy को आप देख पा रहें यहाँ पर 49,000 पैस guy का demand रखा गया है male बच्चा के साथ में बच्चा को भी यहाँ पर बैठा हुआ आप देख पा रहें काफी आसानी से तो male बच्चा के साथ में यह गाई आपको देखने को मिला है दूसरी सैट से भी आप देख पा रहें तो जश्ट बगल में एक और गाई देखने को मिला तो इस गाई की भी मैं आपको detail देना चाहूँगा जो की दांत में मिली इस गाई की detail बतलाई जा रहे है 16 लिटर दूद की capacity इस गाई के अंदर बतलाई जा रहे है दोनो टाइम का demand की बात करें तो 54,000 पर इस गाई का demand रखा गया है जो की दां में कमबेस हो जाएगा पीछे सैट से भी एक बार मैं आपको देख लाना चाहूँगा पीछे सैट से अडर की बनाट आप देख पारें काफी आसानी से मेल बच्चा के साथ में ये गाई आपको देखने को मिलता है तो इस टाइब की गाई काफी आसानी से मंडी में अबलेबल हो जाती है तो इस टाइब की वीडियो अगर आप देखना चाहते है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले बेल आइकोन को दवा ले ताकि इस तरह का नोटिफेकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके मैं बिहार की काफी सारी मंडी का जैसा की जरुआ मंडी और बक्तियारपूर पसुमंडी और जो की एन को पसुमंडी जैसे मंडी का मैं वीडियो कवर करता रहता हूँ तो काफी सारी बिहार की मंडी का आपको अपडेट मिलता रहेगा इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकोन को भी जरूर दवा ले ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आप सभी को हमेशा सबसे पहले मिल सके तो मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में